दोजी कोईन एक क्रिप्टो करेंसी है जिसे 2013 में लॉंच किया गया था दोजी कोईन को बिली मार्कस और इंडस्ट्री लीडर जैक्सन पामर द्वारा विक्सित किया गया था जिसे एक जैपनीज डॉग शिबाइनो के मीम से दर्शाया गया है अब सवाल उठता है कि क्या है ये डोजी कोईन और क्या है ये क्रिप्टो करेंसी कैसे बनाई जाती है ये क्रिप्टो करेंसी ये करेंसी एक डॉग मीम पर आधारित है दरसल इसे शुरू में एक मजाग के रूप में प्रस्तुत किया गया था जिसमें एक कॉमिक सेंस फॉन्ट में एक जैपनीज डॉग शिबाइनो नाम की डॉक को दिखाया गया उस समय मजाग के रूप में शुरू की गई ये क्रिप्टो करिंसी दीरे दीरे एक फेमस क्रिप्टो करिंसी बनती जा रही है दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति और टेसला कंपनी के सीई ओ एलन मस्क आजकल सोशल मीडिया पर डॉजी कोईन पर ट्वीच को लेकर काफी चाय हुए हैं एलन मस्क ने पिछले कुछ दिनों में कई बार डॉजी कोईन के बारे में ट्वीच किया उन्होंने कुछ दिनों पहले एक डॉग पत्रिका की एक तस्वीर पोस्ट की जो कि फैशन शीशक वोगा पर आधारित थी पोस्ट में कुद्टे की तस्वीर दिखाई गई है जिसे लेकर रेड़िट ग्रूप में कहा कि डोजी कोईन को दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति अपना समर्थन दे रहा है फिर क्या था, दोजी कोईन सफलता की और बढ़ता चला गया यू तो एलन मस्क ने कभी अनि किसी भी वर्चुल करेंसी के बारे में कभी कोई अपनी मजबूत राए नहीं दी लेकिन दोजी कोईन के बारे में वो अनि को बार ट्वीट करते रहे है लेकिन भागी की विडंबना देखिए, एलन मस्क की ट्वीट करते ही डोजी कोईन की कीमत में अचानक ही उच्छा ला गया। एलन मस्क ने हाल ही ने सूशल ओडियो आप क्लब हाउस पर कहा कि सबसे एंटर्टेनिंग रिजल्स और सबसे विडंबना पूर्ण परणाम ये होगा कि डोजी कोईन भविश में प्रित्वी की सर्वश्रेश्ट क्रिप्टो करंसी बन जाएगा। फिर क्या था? देखते ही अचानक इसकी कीमतों में जाफा होने लगा। दरसल एलन मस्क ने ट्वीट के जरीए खुशना की थी कि अब वे ट्विटर से कुछ दिन दूर रहेंगे। लेकिन ऐसा कहने के ठीक अगले ही दिन एलन मस्क का फिर से ट्वीट आया, जिसने उन्होंने डोजी कोईन मीम को प बढ़ावा दिया। एक अन्य ट्वीट के जरीए उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने सबसे छोटे बेटे के लिए कुछ डोजी कोईन खरीदे है। ऐसा कहकर उन्होंने एक बार फिर डोजी कोईन को बढ़ावा दिया है। आईए जानते हैं कि क्या है ये डोजी कोईन, क् क्रिप्टो करेंसी और ये कैसे काम करता है? Dogecoin एक open source digital currency है, जो bitcoin के विकल्प की सूची में शामिल है. Dogecoin में एक dog का mark है. Cryptocurrency एक virtual currency होती है, समय बीटने के साथ साथ जब इस coin की value बढ़ने लगती है, तो लोग इससे खरीद लेते हैं और use मिलाते हैं और transaction करते हैं, जिसमें transaction के समय कोई mediator नहीं होता. जब कीमत बढ़ जाती है, तब इस currency की value भी बढ़ जाती है, जिससे लोग profit कमाते हैं. अब आज के लोग Dogecoin में invest कर रहे हैं, वैसे तो खुद की cryptocurrency बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, इसे कोई भी बना सकता है, इसके लिए जरूरी है तो आपको coding का घ्यान होना, अगर आपको coding की knowledge है, तो आप भी अपनी cryptocurrency बना सकते हैं, लेकिन अगर बात करें, तो crypto currency बनाने से ज़ादा इसे चलाना मुश्किल होता है, Dogecoin 2013 में बना है, लेकिन लोगों के बीच अब ये popular होने लगा है, अब लोग इसे accept करते जा रही हैं, future में ये bitcoin से भी आगे जा सकता है, या market में बिलकुल down भी हो सकता है, हो सकता है भविश में, ये एक fully recognized cryptocurrency ही बन जाए, बस इसके लिए जरूरत है तो cryptocurrency का rate worldly accepted होना चाहिए, और लोगों द्वारा transaction के लिए अपने computer की processing power उस currency को mine करने के लिए देना, मान लीजिए अगर cryptocurrency को mine ही नहीं किया जाएगा, तो उस currency के transaction कैसे किये जा सकेंगे, और ना ही वो currency worldly accepted होगी, जो currency दुनिया में सबसे जादा popular होगी, वो जादा valuable होगी, और उस currency की value दुनिया में अपने आप बढ़ जाएगी, Dogecoin ऐसी cryptocurrency है, जिसका नाम कुछ समय पहले तक लोगों ने सुना भी नहीं था, जो पिछले एक महीने से बहुत जादा popular हो गई है, अब इसके price 900% से जादा है, इसकी कीमत में उच्छाल, अच्छानक Twitter पर जादा mention किये जाने के कारण हुआ है.